जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज हम लोग मिश्र समानुपात का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न देखेंगे। इसमें जो है दोस्तों पंद्रह नंबर तक मैं पढ़ा चुका हूं, अगर पिछला वीडियो नहीं देखे होंगे तो उसको देख लें, ठीक है। उसके बाद आज हम लोग सोलह नंबर प्रश्न से चलेंगे। तो देखिए पहला प्रश्न क्या कर रहा है। पहला प्रश्न कर रहा है, रवि किसी दूरी को प्रतिदिन नौ घंटे विश्राम करके चालीस दिन में तय कर सकता है। पहले से दुगनी दूरी को दुगनी चाल से प्रतिदिन दुगने समय विश्राम करके वह कितने दिन में तय करेगा। थोड़ा सा उलझा हुआ प्रश्न दोस्तों, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप अच्छे से समझ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए बोल रहे रवि किसी दूरी को प्रतिदिन नौ घंटे, आप लोगों को एक फार्मूला बताए थे हम, M one H one D one बटा डब्लू डब्लू वन, फिर है M two D two H two, यहाँ डी टू लिखे या एच टू लिखे, एच टू डी टू बटा डब्लू टू, यानी एम से मैन हो गया, आदमी, घंटा, दिन, और नीचे डब्लू से वर्क यानी काम हो गया, ठीक है। अब देखिए नौ घंटे विश्राम करके चालीस दिन में कर, तय करता है। कितना? नौ घंटे विश्राम करता है और चालीस दिन में तय करता है। अब काम कितना है? पहले से दुगनी दूरी को, मान लीजिए काम जो है सो एक है, ठीक है, काम कितना है? एक है। पहले से दुगनी दूरी, दुगनी दूरी, अब यहां जो है सो दुगनी, ये दूरी को हम दो मान लेते हैं, काम करना है जो वो वर्क में आएगा वो नीचे लिखाएगा। दुगनी चाल से, कितना दुगनी चाल से, प्रतिदिन दुगने समय विश्राम करके, तो यहां नौ घंटा विश्राम करता था तो यहां कितना घंटा विश्राम करेगा? तो अठारह घंटा विश्राम करेगा दोस्तों, ठीक है, अठारह घंटा विश्राम करेगा करके वह कितने दिन में तय करेगा, कितना दिन में तय करेगा दुगनी चाल से। तो ये जो दो चलता है तो ये जो है सो एक चलता है, ठीक है। और बोल रहा है वह कितने दिन में तय करेगा, तो डी टू हम निकालेंगे यहाँ पे। अब इसको आप काट दीजिए दोस्तों, यहाँ देखिए सिंपल सा है, नौ दूनी अठारह, ये कट गया। अब ये जो है ये दो, ये दो कट गया। अब क्या बचा, डी टू बराबर चालीस दूनी अस्सी दिन, यही हमारा आंसर आ गया आया दोस्तों। तो वह कितने दिन में तय करेगा, तो अस्सी दिन में करेगा, यही हमारा आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए सत्रह नंबर प्रश्न दोस्तों।
सत्रह नंबर प्रश्न आपका कह रहा है, अठारह व्यक्ति प्रतिदिन आठ घंटे कार्य करके एक छोटे सभा भवन को तीस दिन में बनाते हैं। इस सभा भवन की तुलना 116 गुना बड़े सभा भवन को प्रतिदिन छह घंटे कार्य करते हुए 27 दिन में बनाने के लिए कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी? अब यहाँ पूछ रहा है कितनी व्यक्तियों की आवश्यकता होगी, तो फार्मूला लिखिए M one H one D one बटा डब्ल्यू वन, फिर है M two D two H two कर दीजिए, एच टू और डी टू बटा डब्ल्यू टू। अब 18 व्यक्ति, एम से मैन हो गया, आदमी हो गया, एच से घंटा हो गया, डी से डे हो गया यानी दिन, और डब्ल्यू से वर्क हो गया दोस्तों। तो 18 व्यक्ति, 18 व्यक्ति प्रतिदिन 6 घंटे, एच बराबर ये आवर्स घंटा हो गया, ठीक है, 6 घंटे कार्य करके छोटे भवन को 30 दिन में बनाता है। कितना दिन में बनाता है? तो 30 दिन। तो डे कितना हो गया? डी बराबर 30 दिन, ठीक है। और कितना है एक छोटे भवन को, तो एक काम तो करना है, एक छोटा भवन बनाना है, तो एक लिखे यहाँ। अब बोल रहा है भवन को 30 दिन बनाता है, इस सभा भवन की तुलना में 116 गुने बड़ा, कितना? सॉरी ये तो डबल, ये 16 गुना होगा दोस्तों, ये सोलह, एक सौ सोलह नहीं होगा, एक सौ सोलह, सॉरी सोलह गुना बड़ा, यानी 16 गुना बड़े भवन को प्रतिदिन 6 घंटे काम करके, प्रतिदिन 6 घंटे काम करके 6 घंटे यानी डी टू, ठीक है, sorry H two, H two बराबर 6 घंटे करते, काम करते हुए 27 दिन में, यानी डी टू कितना हो गया? 27 दिन में कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी, यानी एम टू आपको निकालने बोल रहा है, ठीक है, एम टू जो है सो निकालने के लिए बोल रहा है। अब इस तरह से आप बैठा लेते हैं तो आप आसानी से इसको काट दीजिए। अब आसानी से कट जाएगा दोस्तों। ये देखिए छः तिया, ये छः, ये छः कट गया, ठीक है। अब जो है तीन नौ सत्ताईस और तीन दही तीस, ये कट गया। अब ये कटेगा नौ दूनी अठारह, ये भी कट गया। और क्या बचा? अब तो कुछ बचा नहीं है दोस्तों। अब जो है एम टू बराबर, एम टू बराबर ये जो तिरछा गुना होता है दोस्तों, इसको काटिएगा नहीं, ठीक है। दस दूनी बीस, बीस को सोलह से गुना कर दीजिए, तो बीस को सोलह से गुना कीजिएगा तो तीन सौ बीस आ जाएगा, ठीक है। तो कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी? तो 320 व्यक्तियों की आवश्यकता होगी। यही हमारा आंसर आ गया। तो सही आंसर क्या आया? तो ए नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
अब देखिए 18 नंबर प्रश्न दोस्तों, 18 नंबर प्रश्न क्या रहा है आपका, 5 किलोमीटर लंबी सड़क को 100 दिन में बनाने हेतु तो 280 मजदूर लगाए गए। 5 किलोमीटर, ठीक है, किंतु 80 दिन बाद ज्ञात हुआ कि तीन पूर्णांक एक बटा दो किलोमीटर लंबी सड़क बनी। कार्य को निर्धारित अवधि में पूरा करने हेतु अब और कितने लोगों की जरूरत होगी। देखिए दोस्तों, सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। अब बनाना कितना है, 5 किलोमीटर लंबी सड़क और 100 दिन में बनाने हैं, कितना, तो हमको बनाना कितना है, तो 100 दिन में, ठीक है, ये 100 दिन में बनाना है। और लंबा कितना है, 5 किलोमीटर, ठीक है, 100 दिन में बनाना है। 280 मजदूर लगाए गए, किंतु 80 दिन बाद ज्ञात हुआ, मतलब ये जो 280 मजदूर है सो 80 दिन काम किया। कितना दिन, तो 280 मजदूर 80 दिन काम किया। और कुल बनाना था 5 किलोमीटर, कितना बनाना था, 5 किलोमीटर। लेकिन इस 80 दिन में ये तीन पूर्णांक एक बटा दो यानी तीन दूनी छह, सात बटा दो, ठीक है, सात बटा दो या तीन पॉइंट पांच, ठीक है, तीन पॉइंट पांच किलोमीटर बना। कितना, 3.5 किलोमीटर सड़क बना। अब आगे बोल रहा है कार्य को निर्धारित अवधि में पूरा करने हेतु अब कितने लोगों की जरूरत होगी। अब कितने और लोगों की जरूरत होगी, तो यहां तो पहले 280 मजदूर लगा हुआ था, तो 280 मजदूर और कितना मजदूर और लगा, तो यहां उसको मजदूर एक्स कर देते हैं, कितना, एक्स मजदूर और लगा देते हैं। अब बोला निर्धारित अवधि में बनाना है, निर्धारित अवधि में, तो यहां बनाना था 100 दिन में, और 80 दिन तो लोग काम कर चुका था, अब और कितना दिन काम करेगा, 20 दिन, ठीक है, 20 दिन बचा है, 20 दिन के अंदर बना के देना है। अब हमको यहाँ जो बनाना था यह 5 किलोमीटर और यहाँ बना है कितना, 3.5 किलोमीटर, तो 1.5 किलोमीटर अभी बाकी है, तो 1.5 किलोमीटर बाकी है। अब यही आपको इतना अगर बैठा लेते हैं तो आप इसको काट दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अब काटिए ये पॉइंट और ये पॉइंट उड़ गया, तो पाँच तीन पंद्रह और पाँच सत्ते पैंतीस, ये कट गया, सात चौके अट्ठाईस, ये जीरो, ये भी कट गया, ठीक है। अब काटिए बीस दूनी चालीस, ये भी कट गया दोस्तों। अब ये तिरछा गुना होता है, आप लोग को हम बताए थे, यहाँ बच्चा 280 प्लस एक्स, 280 प्लस एक्स बराबर यहाँ जो है आठ दूनी सोलह, एक सौ बीस तिया बारह तिया छत्तीस, तीन सौ साठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, चार सौ अस्सी आएगा, सॉरी चार सौ अस्सी आएगा दोस्तों।
ये हमारा आ गया 480। देखिए आठ दूनी सोलह, ठीक है, सोलह अड़तालीस। अब x बराबर क्या होगा, 480, और ये 280 इधर आकर के माइनस में हो जाएगा, 280 बराबर x बराबर कितना आया, तो 200 आया दोस्तों। यही हमारा आंसर हो गया। तो और कितने व्यक्तियों की जरूरत होगी, x माने थे यहाँ पे, तो x बराबर कितना आया, 200 व्यक्ति। तो सही आंसर क्या आया, तो सी नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए 19 नंबर प्रश्न दोस्तों, देखिए क्या कर रहा है, तीन आदमी अथवा छह लड़के काम को 40 दिनों में पूरा करते हैं, तो छह आदमी तथा आठ लड़के इस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे। इसको दो टाइप से भी बना सकते हैं दोस्तों। चलिए अब देखते हैं इसको कि ये कैसे बनता है, ठीक है। तीन आदमी छह लड़के, चलिए थोड़ा क्लियर कर देते हैं ताकि थोड़ा बेहतर आप लोग को समझ में आए। यहां देखिए तीन आदमी अथवा बोल रहा है, अथवा या लड़का करेगा चाहे लड़, ए, आदमी करेगा चाहे लड़का करेगा, और ये करेगा तो 40 दिन में पूरा हो जाता है। कितना, 40 दिन में, ठीक है। तो तीन लड़का तीन मैन, ठीक है, तीन मैन या छह बॉय कितना दिन में, 40 दिन में करता है। अब क्या कीजिए, इस तीन को गुना कर दीजिए 40 से, और फिर इस छह को भी गुना कर दीजिए 40 से, तो चार तिया बीस, एक सौ बीस मैन, एक सौ बीस आदमी बराबर छह चौक चौबीस, दो सौ चालीस लड़का गया दोस्तों, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसको काट देते हैं, तो 120 एकम 120 बराबर 120 दूनी 240, यानी एक मैन बराबर दो बॉय, मतलब एक लड़का बराबर दो, एक आदमी बराबर दो लड़का। अब बोल रहा है छह आदमी तथा आठ लड़के इस काम को कितने दिन में करेंगे। अब यहां से आप जो अथवा दिया है तो यहां लड़का लीजिए या आदमी लीजिए, जो लेना है एक चीज लीजिएगा, क्योंकि दोनों में कोई भी करेगा, एक ही आदमी करेगा। तो हम ऐसा करते हैं, यहां पे छह लड़का ले लेते हैं, ठीक है। तो छह लड़का चालीस दिन में, कितना, छह लड़का चालीस दिन में करेगा। अब यहां देखिए ये तो करेगा छह आदमी तथा आठ लड़का, दोनों मिलकर करेगा, क्योंकि यहां पर तथा है और यहां अथवा था, इसीलिए एक को लिए। तो छह आदमी, एक आदमी बराबर दो लड़का, तो छह आदमी बराबर, छह आदमी बराबर कितना हो जाएगा, छह से गुना कर दीजिए यहाँ पे, ठीक है, तो कितना गए, बारह लड़का, बारह बॉय, ठीक है। चलिए इसको, चलिए आप लोग को नीचे कर देते हैं दोस्तों, नहीं तो फिर आप लोग गड़बड़ा जाइएगा, ठीक है।
तो ये आ जाएगा कितना, तो दो गुने छः यानी बारह बॉय आ जाएगा, बारह लड़का। ये बारह लड़का और ये आठ लड़का, यहाँ आठ जोड़ देते यानी बीस लड़का हो गया, बीस बॉय। अब यहाँ छह लड़का करता है चालीस दिन में, तो बीस लड़का कितना दिन में करेगा, तो ये बीस लड़का एक दिन में करेगा। अब इसको काट दीजिए, बीस दूनी चालीस, अब क्या बचा, एक्स बराबर छह दूनी बारह, तो बारह दिन में करेगा। यही हमारा आंसर आ गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या आया, डी नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए बीसवां नंबर प्रश्न दोस्तों, बीसवां नंबर भी सेम प्रश्न है, थोड़ा सा लंबा किया हुआ है। देखिए बोल रहा है यदि पांच आदमी अथवा सात महिलाएं प्रतिदिन बावन सौ पचास रुपये कमाते हो तो सात आदमी तथा तेरह महिलाएं प्रतिदिन कितना धन कमाएंगे। पांच आदमी अथवा दे दिया है, चाहे आदमी को लीजिए चाहे महिला को लीजिए, ठीक है। पांच आदमी अथवा सात महिला, अब यहां दिया हुआ है पांच आदमी अथवा सात महिला, यानी पांच आदमी जो है, पांच मैन जो है सो सात महिला के बराबर है, सात वोमेन के बराबर है, तो सात आदमी बराबर, तो सात मैन बराबर कितना हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा सात बटा पांच, ये बटा में आ जाएगा गुने सात, यानी उनचास बटा पांच महिला, कितना आ जाएगा, पांच वोमेन, ठीक है। चलिए महिला लिख देते हैं, महिला यानी उनचास बटा पांच महिला। अब सभी को महिला में बदल दीजिए, ठीक है। यहां से हम उठा लेते हैं क्या, महिला उठा लेते हैं, और यहां से भी महिला उठा लेते हैं, ठीक है। तो यहां सात महिला, सभी को महिला लेते हैं, तो एक मिनट, ये तेरह महिला, यहां तेरह महिला है, तो इस सात आदमी बराबर, इस सात आदमी बराबर जो निकाले यहाँ पे, तो उनचास बटा पांच महिला, तो उनचास बटा पांच महिला प्लस ये तेरह महिला, यहाँ कुछ नहीं बटा में एक कर दीजिए बराबर, ठीक है। यहाँ जो है सो सात महिला, सात महिला प्रतिदिन बावन सौ पचास रुपया कमाते हैं, तो यहाँ बोल रहा है तेरह महिला प्रतिदिन कितना धन कमाएंगे, तो सात गुने एक्स बटा ये बावन सौ पचास रुपया। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, अब ये कटेगा नहीं, पहले इसका एलसीएम ले लीजिए। इसका एलसीएम लेते हैं तो पाँच आएगा, पाँच एकम पाँच और ये उनचास आ गया। एक को पाँच से गुना करेंगे तो ये पाँच आएगा, तेरह पच्चीस पैंसठ आ जाएगा बराबर। अब कितना आ गया यहाँ पे, तो ये हमारा सात एक्स बटा बावन सौ पचास। अब उनचास और पैंसठ को जोड़ दीजिए तो ये आ जाएगा नौ पाँच चौदह, छः चार दस, एक ग्यारह, नौ पाँच चौदह सॉरी एक सौ चौदह बटा पाँच बराबर सात एक्स बटा बावन सौ पचास, ये आ गया। अब इसको काट दीजिए, अगर इसको हम काटते हैं तो पाँच से पाँच एकम पाँच, पाँच पच्चीस पच्चीस, ये कट गया, दस सौ पचास आया दोस्तों, दस सौ पचास आया। अब कट जाएगा सात से, सात एकम सात, सात पच्चीस पैंतीस, ये डेढ़ सौ आ गया, ठीक है। अब क्या बचा, एक्स, एक्स बराबर ये तिरछा गुना होता है इस तरह से, एक्स बराबर 114 को 150 से गुना कर दीजिए और जब इसको गुना करेंगे तो सत्रह हजार एक सौ आएगा। कितना, सत्रह हजार एक सौ, यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या आया, तो डी नंबर आया। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए इक्कीस नंबर प्रश्न दोस्तों, इक्कीस नंबर प्रश्न बोल रहा है यदि आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके पच्चीस व्यक्ति किसी कार्य को पंद्रह दिनों में समाप्त करे तो बीस व्यक्ति दस घंटे प्रतिदिन कार्य करके इसे दुगने कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। अब इसका फॉर्मूला लिख लीजिए, M one H one D one बराबर डब्ल्यू वन बराबर M two H two D two बटा डब्ल्यू टू, यानी आदमी घंटा दिन बटा में काम, वर्क में काम आ गया। अब आठ घंटे पच्चीस व्यक्ति पंद्रह दिन, ठीक है, तो पच्चीस व्यक्ति, ये पच्चीस व्यक्ति आठ घंटे, आठ घंटे पंद्रह दिन, ये पंद्रह दिन, और काम कितना है, एक काम है, कितना, एक काम। फिर बोल रहा है बीस व्यक्ति दस घंटे प्रतिदिन कार्य करके इससे दुगने कार्य को, इससे दुगने कार्य को, ये काम नीचे है तो नीचे दो दे दिए, ठीक है। बीस व्यक्ति दस घंटे, दस घंटे कार्य करके इसे दुगने काम कितने दिन में करेगा, यानी डी टू बराबर आपको निकालना है। अब इसको काट दीजिए, अगर इसको काटते हैं तो देखिए पाँच चौके बीस और पाँच दिया पंद्रह, ये कट गया, और चार दूनी आठ, ये भी कट गया, ये कटेगा दो पच्चे दस, ये कट गया, और ये कटेगा पाँच पच्चे पच्चीस, ठीक है। अब डी टू बराबर क्या बचा, तो पाँच दूनी दस, दस दिया तीस, यानी तीस दिन दोस्तों, यही हमारा आंसर आ गया। तो सही आंसर क्या है, सी नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए बाईसवां नंबर प्रश्न दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर लें, और अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब देखिए आठ पुरुष प्रतिदिन नौ घंटे कार्य करके एक काम को बीस दिन में पूरा करते हैं। आठ पुरुष नौ घंटा, देखिए M one H one D one बटा डब्ल्यू, फिर M two D two sorry H two D two बटा डब्ल्यू टू। आठ पुरुष मतलब आदमी जो है मैं एम बराबर आठ है, घंटा आठ घंटा, आठ घंटा और दिन कितना है बीस दिन में, ये बीस दिन में करता है। अब है सात पुरुष प्रतिदिन दस घंटे करके, सात पुरुष प्रतिदिन दस घंटे काम करके उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, कितने दिन में, यानी डी टू निकालना है। क्या निकालना है, डी टू। अब काम कितना है, एक काम है, बटा में एक लिखेंगे दोनों के नीचे तो वो कट जाएगा, इसलिए कोई फायदा नहीं लिखने से, ठीक है। अब इसको आप काट दीजिए, ये नौ नौ घंटा था दोस्तों, ठीक है। देखिए यहाँ नौ था, हम आठ लिख दिए थे। अब इसको काट दिए थे, ये दस दूनी बीस, ये कट गया और कटेगा, देखिए अब तो कटेगा ही नहीं दोस्तों, ठीक है। इसको गुना करते हैं तो आठ नौ बहत्तर, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस, ये आ जाएगा डी टू गुने सात, ये एक सौ चौवालीस, क्या आया एक सौ चौवालीस। तो डी टू बराबर तो एक सौ चौवालीस बटा सात, और जब इसको डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, बीस सते चालीस, यानी बीस पूर्णांक चार बटा सात, यही हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए तेईसवें नंबर प्रश्न, तेईसवें नंबर प्रश्न है, कुछ व्यक्ति एक काम को नब्बे दिनों में पूरा करते हैं, यदि पंद्रह व्यक्ति कम हो जाए तो दस दिन अधिक लगेंगे, आरंभ में कितने व्यक्ति थे?
अब जो है कुछ व्यक्ति, तो व्यक्ति कितना, एक्स व्यक्ति 90 दिन में करता है, कितना 90 दिन में पूरा करता है। यदि 15 व्यक्ति कम हो जाए, ठीक है, कुछ व्यक्ति, व्यक्ति तो एक्स, एक्स माने थे, तो एक्स माइनस पंद्रह, पंद्रह व्यक्ति कम हो गया, यहाँ कम हो जाए तो 10 दिन अधिक लगेंगे। यहाँ 90 दिन लग रहा था, यहाँ 10 दिन अधिक, यानी यहाँ कितना लग जाएगा, तो 100 दिन लगेगा दोस्तों। कितना लगेगा, 100 दिन, ठीक है। अब कितना आ जाएगा, तो ये हमारा आ जाएगा एक्स गुने नब्बे, और इसको गुना कर दीजिए, एक सौ एक्स माइनस एक सौ को पंद्रह से गुना करेंगे तो पंद्रह सौ, ठीक है। अब ये हमारा आ जाएगा, ये इधर चला जाएगा नब्बे एक्स, ठीक है, तो नब्बे एक्स घट जाएगा जाकर के एक सौ एक्स में, तो यहाँ बचेगा दस एक्स, दस एक्स बराबर पंद्रह सौ, तो एक्स बराबर ये जीरो ये जीरो कट गया, यानी डेढ़ सौ, कितना, तो डेढ़ सौ, ठीक है। आरंभ में कितने व्यक्ति लगे थे दोस्तों, तो डेढ़ सौ, यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो बी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए चौबीस नंबर प्रश्न, चौबीस नंबर प्रश्न बोला है, किसी कार्य को कुछ श्रमिकों द्वारा 22 दिन में पूरा किया जा सकता है, किंतु तीन श्रमिकों की अनुपस्थिति के कारण उसे 24 दिन में पूरा किया गया। आरंभ में लगाए जाने वाले श्रमिकों की संख्या कितनी थी, शुरू में कितने व्यक्ति लगाए गए, यही वो आपसे पूछ रहा है किसी कार्य को। चलिए ये फॉर्मूला तो बो, बोलते बोलते मेरा जो है सो आपका आध हो गया दोस्तों, फॉर्मूला चलिए नहीं लिखते हैं। तो किसी कार्य को कुछ श्रमिकों द्वारा 22 दिन में करता है, श्रमिक की संख्या पता नहीं है, कितना आदमी काम कर रहा है पता नहीं है, तो एक आदमी मान लेते हैं, एक आदमी 22 दिन में करता है, कितना, तो 22 दिन में, ठीक है। अब बोल रहा है 22 दिन में पूरा किया जा सकता है, किंतु तीन श्रमिकों की अनुपस्थिति, तो पहले आदमी था एक्स, अब तीन ठो नहीं आया तो घटा दीजिए एक्स माइनस थ्री, अनुपस्थिति के रहने के कारण उसे 24 दिन में पूरा किया गया, कितना, तो 24 दिन में, ठीक है। तो आरंभ में लगाए जाने वाले श्रमिकों की संख्या कितनी है, अब ये आ गया बाईस एक्स, ये आ गया 24 को एक्स से गुना कीजिएगा तो चौबीस एक्स, और 24 को 3 से गुना कीजिए चौबीस दिया बहत्तर, ये बहत्तर आ गया। अब ये बाईस एक्स जाके इधर घट जाएगा तो चौबीस एक्स में बाईस एक्स घटा दीजिए। चलिए और थोड़ा सा लंबा कर देते हैं, चौबीस एक्स माइनस बाईस एक्स बराबर बहत्तर। अब यहाँ घट जाएगा तो ये बच जाएगा टू एक्स, दो एक्स बराबर बहत्तर, टू एक्स बराबर बहत्तर, तो एक्स बराबर दो से काट दीजिए तो ये कट जाएगा छत्तीस बार में, यानी छत्तीस व्यक्ति दोस्तों, यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
अब देखिए 25 नंबर पर दोस्तों, एक छावनी में 3300 व्यक्तियों के लिए 850 ग्राम प्रति व्यक्ति दर से 32 दिन का भोजन था। कितना भोजन था, ध्यान दीजिएगा, 3300 व्यक्ति है। कितना है? 3300 व्यक्ति है और 850 ग्राम प्रति व्यक्ति के लिए कितना? 850 ग्राम प्रति व्यक्ति की दर से 32 दिन का भोजन था। कितना दिन का भोजन था? तो 32 दिन का भोजन था दोस्तों। ठीक है, अब आगे ध्यान दीजिएगा, 7 दिन बाद कुछ व्यक्ति छावनी में आ गए, आ गए कि चले गए। 7 दिन बाद, ठीक है, 7 दिन बाद कुछ व्यक्ति छावनी में और आ गए। तो 7 दिन तो जो व्यक्ति था वो तो खाया है, ठीक है, तो ये हम यहां पहले 7 दिन माइनस कर देते हैं। अब आगे देखिए, छावनी में आ गए कुछ और व्यक्ति छावनी में आ गए। अब 825 ग्राम प्रति व्यक्ति की दर से वह भोजन 17 दिन तक प्राप्त रहा। 825 ग्राम करके 17 दिन तक के लिए अब भोजन बचा हुआ है। तो कितने व्यक्ति नए आए, हमसे पूछा जा रहा है कि नए कितने व्यक्ति आए। अब क्या कीजिए, ये जो है तैतीस सौ, तैतीस सौ गुने आठ सौ पचास गुने ये बत्तीस में सात घटा दीजिए, तो बत्तीस सात घटाएंगे तो ये पच्चीस आ जाएगा, बराबर आठ सौ पच्चीस गुने सत्रह। अब इसको कैलकुलेशन करना है दोस्तों, कुछ करना नहीं है, बस थोड़ा सा काट देना है। ये काटते सत्रह पच्चीस पचासी, ये पचास आ गया, ठीक है। और काटिए इसको तो पाँच पच्चीस पच्चीस, ये कट जाएगा पाँच एक पाँच, पाँच छः तीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, एक सौ पैंसठ। और काट दीजिए पाँच से, तो पाँच तीन पंद्रह और पाँच तीन पंद्रह। अब इस तैंतीस से काटेंगे इस तैंतीस को, ठीक है, ये तैंतीस तो एक सौ बार में कट जाएगा। अब क्या बचा, तो एक सौ को पचास से गुना कर दीजिए, एक सौ को पचास से गुना कर देते हैं तो पाँच हजार आ जाएगा। अब बोल रहा है कि कितने व्यक्ति नए आए थे, पहले कितना था, तो पहले तैंतीस सौ व्यक्ति था, पहले जो है सो तैंतीस सौ व्यक्ति था, अब हो गया है पांच हजार व्यक्ति, तो कितने नए व्यक्ति आए, तो नए व्यक्ति।
नए व्यक्ति कितना आया, बराबर पांच हजार घटाओ तैंतीस सौ। जब इसको हम घटाते हैं तो हमारा आ जाएगा कितना, सत्रह सौ। यही सत्रह सौ नए व्यक्ति आए थे दोस्तों। तो सही आंसर क्या हो गया, तो बी नंबर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए छब्बीस नंबर प्रश्न दोस्तों, छब्बीस नंबर प्रश्न आपका कह रहा है, यदि छह समान मशीनें एक निश्चित चाल से एक मिनट में दो सौ सत्तर बोतलें बनाती है। छह मशीन जो है, छह मशीन एक मिनट में कितना टोटल काम कितना करता है, तो दो सौ सत्तर बोतल बनाती है, ठीक है। तो इसी चाल से ऐसी दस मशीनें, कितना, दस मशीनें, तो दस मशीनें चार मिनट में कितना, चार मिनट में, चार, चार मिनट में कितना मशीनें बनाएगी, ठीक है। तो एक्स मशीनें बनाएगी। यहां दो सौ सत्तर बना रहा था, यहां कितना बनाएगा सो पूछ रहा आपसे। अब इसको काट दीजिए, अगर इसको काटते हैं तो दो तिया छः और दो दूनी चार, ये कट गया। अब ये कटेगा तीन नवा सत्ताईस, ये नब्बे। अब ये हमारा तिरछा गुना हो जाता है, ये ऐसे गुना होता है, तो x बराबर नब्बे दहिए कितना हो गया, नौ सौ, नौ सौ और दो, नौ सौ दूनी अठारह सौ, तो अठारह सौ बोतलें बनाएगी दोस्तों। यही हमारा आंसर आ गया। तो कितना आया, अठारह सौ। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। दोस्तों अगर आप लोग नए हो चैनल पे तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर ले दोस्तों। अब देखिए सत्ताईस नंबर प्रश्न, किसी छावनी में दो सौ व्यक्तियों की भोजन सामग्री तीस दिन के लिए थी, दस दिन बाद पचास व्यक्ति और आ जाने से यह सामग्री कितने दिन के लिए पर्याप्त होगी। एक छावनी है, पुलिस छावनी मान लीजिए, दो सौ व्यक्तियों की भोजन सामग्री कितना, दो सौ व्यक्ति, दो सौ व्यक्तियों के लिए तीस दिन का भोजन था, कितना, तीस दिन का। दस दिन बाद पचास व्यक्ति और आ गए, तो दस दिन तो उन लोग तो खाया है, ठीक है, तो दस दिन खाया तो तीस दिन के इस भोजन में दस दिन का तो भोजन घट जाएगा, तो दस दिन का भोजन पहले घटा दीजिए आप, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि दस दिन बाद पचास व्यक्ति और आ जाने से, पहले दो सौ व्यक्ति था, अब जो पचास व्यक्ति और आ गया तो ये कितना हो गया, तो अढ़ाई सौ व्यक्ति हो गया दोस्तों, अढ़ाई सौ व्यक्ति। अब बोला सामग्री कितने दिन चलेगा, तो एक दिन चलेगा, कितना, एक दिन चलेगा। अब इसको पहले काट दीजिए, ठीक है।
अगर काटते हैं तो पचास पच्चे अढ़ाई सौ, पचास चौके सौ। अब यहाँ तीन चौके बीस आते एक सौ बीस, अच्छा यहाँ माइनस कर दीजिएगा, ठीक है, ये माइनस कर दिए, तीस में दस किया तो बीस आ गया, बराबर ये पाँच, तो पाँच चौके बीस। अब x बराबर क्या बचा, तो x बराबर बारह बारह चौक अड़तालीस। एक मिनट एक मिनट, कहाँ मिस्टेक हो रहा है देखने दीजिए, लास्ट प्रश्न कहाँ मिस्टेक हो रहा है, ओ सॉरी, अच्छा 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 अच्छा, देखिए दोस्तों ये जो 120 लिखे हैं, यहाँ पर चार हम काट चुके थे पहले, तो यहाँ हमारा जो चार लिखाएगा, क्या लिखाएगा, चार, ठीक है। तो x बराबर चार चौक सोलह दिन, कितना, सोलह दिन, यही हमारा आंसर हो गया। सही आंसर क्या हुआ, तो डी नंबर। चलिए आज यहीं तक दोस्तों, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, और वीडियो को आप लोग शेयर नहीं करें, प्लीज़ शेयर करें, कर दें, ठीक है। चलिए थैंक यू.